pradhanmantri jan dhan yojana में खाता खुलवाने के हैं बड़े फ़ायदे, मिलेगा चार बड़ी योजनाओं का लाभ और पाँच हज़ार रुपये महीना की पेंशन। जी हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल yojana in hindi में। दोस्तों, अगर आपका भी जनधन का खाता है तो आपको जनधन खाते में क्या-क्या लाभ दिए जाते हैं, क्या-क्या सुविधाएँ दी जाती हैं और इसके लिए आपके पास क्या-क्या डॉक्यूमेंट होने चाहिए जिससे आप अपना खाता jan dhan yojana में खुलवा सके। तो कंप्लीट जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे, पूरा एक्सप्लेन करेंगे, तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। pradhanmantri jan dhan yojana केंद्र सरकार की एक बहुत ही महत्वपूर्ण योजना है। इस योजना के माध्यम से आम गरीब आदमी को बैंकिंग सेवा से जोड़ा जा रहा है और जोड़ा भी जा चुका है। pradhanmantri jan dhan yojana में गरीब लोगों के लिए बैंकों के दरवाजे खोल दिए हैं, उन्हें जनधन खाते की पासबुक और रुपए कार्ड की नई ताकत दी है। इस योजना के अंतर्गत खाता खोलने वाले खाता धारक को सस्ता बीमा के साथ आर्थिक मदद भी मिलती है। तो क्या-क्या सुविधाएँ मिलती हैं जनधन खाता धारकों को? आज के ज़माने में जो पहली योजना है जिसके अंतर्गत आपको लाभ दिया जाता है, आज के ज़माने में ज़िंदगी और मौत का कुछ पता नहीं, तो इसलिए हर कोई अपना बीमा करवाने पर ज़्यादा जोर दे रहा है। लेकिन सभी के पास इतना पैसा नहीं है कि वह अपना बीमा करवा सके। लेकिन अगर आपका pradhanmantri jan dhan yojana में खाता है तो यहाँ पर आपको बहुत बहुत ही सस्ते दाम में दो लाख रुपए का बीमा मिलता है, जो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा व प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के अंतर्गत आपको दिया जाता है। pradhanmantri jan dhan yojana में जो योजना है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा और प्रधानमंत्री बीमा सुरक्षा योजना, इसमें आपको दो दो लाख रुपए का बीमा मिलता है और वह भी बहुत ही सस्ते दामों में आपको दिया जाता है। यह दो योजनाएँ इस खाते से जोड़ी गई हैं, जिससे आपको साल भर में बहुत मामूली सा पैसा दे करके आप अपना एक साल का बीमा आसानी से करवा सकते हैं। जीवन ज्योति बीमा और बीमा सुरक्षा योजना में आप हर साल बहुत ही सस्ते दाम में मामूली सी कीमत दे करके अपना बीमा करवा सकते हैं और इसमें आपको दो दो लाख रुपए का बीमा मिलता है।
दूसरी जो सबसे महत्वपूर्ण योजना का लाभ जनधन खाते वालों को दिया जाता है, वह पेंशन का है। अगर आपका जनधन का खाता है तो आप इस खाते के ज़रिए अटल पेंशन योजना का लाभ ले सकते हैं। इसमें आपको पाँच हज़ार रुपये तक की पेंशन दिया जाता है और इसमें भी आपको कुछ पैसा देना पड़ता है। अगर jan dhan account में आप अटल पेंशन योजना को जोड़ पाते हैं तो उसका जो पैसा होता है उसी में से आपके पेंशन का पैसा कट जाता है और साठ साल के बाद आपको पाँच हज़ार रुपये महीना की पेंशन मिलना स्टार्ट हो जाती है। देखिए, अगर आपका जनधन का खाता है और आपने अटल पेंशन योजना के लिए भी आवेदन किया हुआ है तो आप जनधन के खाते में ही उसको जोड़ सकते हैं या जनधन के खाते के माध्यम से आप अटल पेंशन योजना के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसमें आपको पाँच हज़ार रुपये का महीना का पेंशन दिया जाता है। इस खाते में प्रधानमंत्री मानधन योजना को भी जोड़ा गया है, जिसमें आपको तीन हज़ार रुपये का पेंशन दिया जाता है। वहीं जनधन खाता धारकों को एक लाख रुपए का एक्सीडेंटल कवर और तीस हज़ार रुपये का जनरल बीमा भी दिया जाता है। इस खाते में आपको ओवरड्राफ्ट की सुविधा भी दी जाती है। अगर आपका खाता छः महीने पुराना है तो आप इससे दस हज़ार रुपये और ओवरड्राफ्ट के ज़रिए निकाल सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपका खाता छः महीने पुराना होना चाहिए। Jan dhan yojana के खाते में आपको मिनिमम बैलेंस रखने की टेंशन नहीं है। इसमें रखे गए पैसे पर आपको ब्याज भी मिलता है। आपको रुपे डेबिट कार्ड दिया जाता है, जिससे आप ख़रीदारी कर सकते हैं। अगर आपका जनधन का खाता है तो आप अपने खाते से पूरे देश में कहीं पर भी आप पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जितने भी सरकारी योजनाएँ हैं, सभी सरकारी योजनाओं का लाभ सीधे जनधन खातों में दिया जाता है। जनधन खाते में आपको रुपे कार्ड दिया जाता है, जिससे आप शॉपिंग में इस्तेमाल कर सकते हैं। और जनधन खाते में जो अब सरकार ने नियम पहले ही बना दिया था कि आपको मिनिमम बैलेंस रखना होता है, तो इस खाते में आपको मिनिमम बैलेंस रखने की भी टेंशन नहीं है। खाता खुलवाने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए? देखिए, अगर आप pardha mantri jandhan yojana में अपना खाता खुलवाना चाहते हैं तो इस खाते का केवाईसी वेरिफिकेशन होता है। इसमें आपके पास Aadhaar card, PAN card, driving licence, voter ID card, passport, MNREGA job card होना ज़रूरी है। अगर आपके पास ये डॉक्यूमेंट हैं तो आप आसानी से इसमें खाता खुलवा सकते हैं।
दोस्तों, अगर आपके पास Aadhaar card, PAN card, driving licence, voter ID card, passport और मनरेगा जॉब कार्ड या आईडी हैं तो आप इसमें अपना खाता खुलवा सकते हैं। और अगर अभी तक आपने अपना Jan dhan yojana में खाता नहीं खुलवाया है तो जल्दी ही आप अपना खाता खुलवा लें। आप अपने नज़दीकी बैंक में जाकर इसमें खाता खुलवा सकते हैं और कुछ प्राइवेट बैंकों में भी Jan dhan yojana के अंतर्गत खाते खोले जाते हैं और आप अपना खाता खुलवा करके इन सभी सरकारी योजनाओं का लाभ उठा सकते हैं, जिसमें आपको दो लाख रुपए, दो दो लाख रुपए का बीमा दिया जाता है, तीस हज़ार रुपये का आपको जनरल इंश्योरेंस दिया जाता है, वहीं आपको पाँच हज़ार रुपये महीना का पेंशन दिया जाता है और इसमें आपकी मिनिमम बैलेंस रखने की टेंशन ख़त्म है। रुपये कार्ड दिया जाता है जिससे आप ख़रीदारी कर सकते हैं। तो वीडियो अगर थोड़ा भी महत्वपूर्ण लगा हो आपको तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।